आशां विहाय परिहृत्य परस्य निन्दां पापे ऋतञ्च सुनिवार्य मनस्समाधौ। आदाय हृत्कमलमध्यगतं परेशं वाराणसी पुरपतिं भज विश्वनाथम। मित्रों, आचार्य आनंदवर्धन विरचित ध्वन्यालोक प्रथम उद्योत का पाठ चल रहा है। कल तक हमने चौथी कारिका प्रतीयमानम पुनर्देव का विस्तार के साथ विचार पूर्ण किया। अब इसके आगे आचार्य आनंदवर्धन प्रतीयमान की उपस्थिति के प्रमाणों को प्रस्तुत करते हैं। इनमें से कारिका संख्या पाँच, छ, सात, आठ इत्यादि में आचार्य ने अनेक तर्कों के माध्यम से प्रतीयमान के सद्भाव की सिद्धि के अनेक प्रमाणों को प्रस्तुत किया है। तो पाँच, छः और सात में प्रतीयमान के सद्भाव की सिद्धि के प्रमाण किए हैं और आठवीं कारिका से लेकर व्यंग्य के प्राधान्य, प्रतीयमान के प्राधान्य को आचार्य ने प्रदर्शित किया है। आठवीं कारिका, नौवीं कारिका, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं कारिका में। तो इसमें उन्होंने उसके प्रतीयमानार्थ के प्राधान्य को यहाँ पर प्रस्तुत किया है और यह प्राधान्य किस प्रकार से स्थित रहता है, अर्थात समाप्त नहीं होता, यह भी आचार्य ग्यारहवीं, बारहवीं कारिका में बतलाते हैं। तो तीन पक्षों को पाँच से लेकर बारहवीं कारिका तक आचार्य ने यहाँ पर प्रस्तुत किया है। पहले तो उन्होंने इतिहास मुखेन प्रतीयमान के सद्भाव को प्रतिपादित किया, उसके बाद फिर प्रतीयमान के सद्भाव को प्रतिपादित करके उसके प्राधान्य को प्रतिपादित किया और उसके प्राधान्य को प्रतिपादित करने के बाद वह प्राधान्य कैसे बना रहता है कविता में, अर्थात वह कभी भी समाप्त नहीं होता, प्रतीयमान कभी भी अप्रधान नहीं होता, ध्वनि कभी भी अप्रधान नहीं होता, इसको आचार्य ने प्रतिपादित किया। और बारहवीं कारिका तक इतना प्रतिपादित करने के उपरांत तेरहवीं कारिका में आचार्य ने प्रतीयमानार्थ या ध्वनि के सामान्य लक्षण को प्रस्तुत किया है। विशेष लक्षण ये आगे बतलाएँगे द्वितीय उद्योत में, अविवक्षित वाच्य ध्वनि और विवक्षितान्य पर वाच्य ध्वनि के रूप में। तो पांचवी कारिका को हम लोग देखते हैं प्रथम उद्योत की, आचार्य आनंदवर्धन के ध्वन्यालोक के। तो इस पांचवी कारिका में आचार्य इतिहास मुखे न देखिए ऊपर लिखा है, एवं प्रतीयमानम पुनरन्यदेव इतीयता ध्वनिस्वरूपम व्याख्यातम। इतीयता एवं प्रकारेण ध्वनिस्वरूपम व्याख्यातम। अधुना काव्यात्मत्वम इतिहास व्याजेन च दर्शयति दर्शयति। काव्यस्यात्मा ध्वनिरिति यहाँ से आचार्य ने शुरू किया था। तो ध्वनि स्वरूप प्रतिमान है, इसको आचार्य ने प्रस्तुत कर दिया। आदि प्रतीयमानम पुनरन्य देव और वाच्य से वो भिन्न है और उसका, उसको प्रतीत कराने वाला एकमात्र ध्वनन व्यापार है। न अभिधा है, न तात्पर्य है, न लक्षणा इत्यादि अन्य सभी व्यापारों का आचार्य ने खंडन कर दिया। और अधुना काव्यात्मत्व इतिहास व्याजेन च दर्शयति। और अब आचार्य उस प्रतीयमानार्थ की काव्यात्मता, यहाँ आत्मा शब्द से तात्पर्य है प्राधान्यम, काव्य प्रधानभूतम तत्वम, अर्थात प्राधान्यन चमत्कारकारी तत्वम, प्रधान रूप से चमत्कारकारी तत्व है, इसको आचार्य अब प्रतिपादित करने जा रहे हैं। तो काव्यात्मत्वम इतिहास, लेकिन उसमें प्रमाण क्या है, उसमें आधार क्या है? तो उसमें आधार है इतिहास। तो इतिहास व्याजे न, इतिहास के व्याज से इतिहास को प्रस्तुत करते हुए आचार्य उसको प्रस्तुत दिखला रहे हैं। क्या कहते हैं? काव्यात्मेति काव्यस्यात्मा स एवार्थस्तथा चादिकवे पुरा क्रौञ्च द्वंद्व वियोगोत्थ शोक श्लोकत्वम आगतः। देखिए इसमें स एव अर्थः काव्यस्यात्मा, यह सिद्धांत वाक्य है। स एव अर्थः, वही एक जो प्रतीयमानार्थ है, वही प्रतीयमानार्थ काव्य की आत्मा है। क्यों? तथा आदि कवे है, तथा च आदि कवे है कदा पुरा, पुरा काले आदि कवे शोकः। आदि कवि का जो शोक था, करुण रसस्थायी भाव जो शोक था, वह श्लोकत्वम आगतः। श्लोकत्व में त्व प्रत्यय भाववाची लगा है, अर्थात श्लोक की अवस्था को प्राप्त हो गया। तो आदि कवि वाल्मीकि शोक, आदि कवि प्रसिद्ध हैं, आदि काव्य और आदि कवि रामायण, आदि काव्य और आदि कवि वाल्मीकि। प्रथमश्चासौ कवि ही आदि कवि ही जो प्रथम, जिन्होंने प्रथम रचना हमको प्रदान की। तो जो आदि कवि वाल्मीकि हैं, तस्य आदि कवे शोकः पुरा काले अर्थात इतिहास प्रसिद्ध वर्तते श्लोकत्वम आगतः। वो श्लोकत्व को प्राप्त हो गया। लेकिन यह जो शोक था, यह शोक कैसा था? तो उसके लिए एक आचार्य ने विशेषण दिया है क्रौंच द्वंद्व वियोगोत्थ। ये शोक का विशेषण है। तो कस्य शोक? आदिकवे शोक, सचासौ शोक कीदृशः उत्थः समुत्पन्नः। कस्मात् समुत्पन्नः, वियोगेन समुत्पन्नः, कस्य वियोगेन, द्वंद्वस्य वियोगेन। तो कस्य द्वंद्वः तो क्रौंचस्य द्वंद्वः। द्वंद्व शब्द का अर्थ है जोड़ा, युग्म। क्रौंच और क्रौंची का युग्म, चक्रवाक और चक्रवाकी का युग्म। ये रात में बिछुड़ जाते हैं और दिन में मिलते हैं, ये प्रसिद्धि है। चकवा और चकवी। तो क्रौंच द्वंद्व वियोगेन उत्थः समुत्पन्नः आदिकवेः शोकः पुरा श्लोकत्वम आगतः। पुरा से इतिहास प्रसिद्ध है कि वह श्लोक को प्राप्त हो गया था, श्लोक की अवस्था को प्राप्त हो गया था। इसीलिए सएवार्थक काव्यात्मा, वही जो प्रतीयमानार्थ है, जो अभिव्यंजित होता है धनन व्यापार से, वही प्रतीयमानार्थ काव्य की आत्मा माना जाता है। आत्मा शब्द का अर्थ है काव्य का प्रधानभूत तत्व। अब देखिए, ये जो पूरी की पूरी कारिका आचार्य ने प्रस्तुत की है, यह कारिका आचार्य ने रसध्वनि को काव्यात्मा सिद्ध करने के उद्देश्य से प्रस्तुत की है कि जो वस्तुध्वनि, अलंकार ध्वनि और रसध्वनि है, इन तीनों में से जो रसध्वनि है वही रसध्वनि काव्य की आत्मा है। क्योंकि यहाँ पर शोक को ले रहे हैं आचार्य, और शोक क्या है? करुण रस का स्थायी भाव है। तो और सएव कहा, तो सएव से तात्पर्य वस्तुतः प्रतीयमानार्थ है। सैव से हम किसको लेंगे? प्रतीयमानम पुनरन्य देव वस्तुस्तिका वाणीषु महाकवि नाम। तो पूर्व प्रक्रांत, तो पूर्व में जो प्रक्रांत था वो पूर्व में प्रक्रांत क्या था? तो प्रतीयमानार्थ। इसके ठीक पहले हमने प्रतीयमानार्थ का विवेचन किया। तो स एव अर्थ तत्र वाच्य प्रसिद्धो य प्रकारे रूपमादिभिः। और उसके बाद आचार्य ने कहा प्रतीयमानम पुनरन्यदेव वस्तुस्ति वाणीषु महाकवीनाम यत्तत् प्रसिद्धा वैवातिरिक्तम विभाति लावण्य विमांगनाशु। और उसका बड़े विस्तार के साथ आचार्य ने यहाँ पर विवेचन किया।
तो सएव से तात्पर्य वस्तुतः है प्रतिमानार्थ, और प्रतिमानार्थ को जब हम लेंगे तो तीनों उपस्थित हो जाएँगे, वस्तुध्वनि भी, अलंकार ध्वनि भी और रसध्वनि भी। लेकिन यहाँ आचार्य का तात्पर्य है रसध्वनि को प्रतिपादित करने में, क्योंकि जो उदाहरण दिया है उसमें शोक अर्थात करुण रस का स्थायी भाव शोक, श्लोकत्व अर्थात काव्य की अवस्था को प्राप्त हो रहा है। और दूसरा हेतु ये भी है कि वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि को हम ग्रहण तभी करते हैं जब वे रस पर्यवसायी हों। वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि यदि रस पर्यवसायी नहीं है तो हम उनको ग्रहण नहीं करते। तो दो प्रकार के भेद माने थे प्रतिमान के, एक लौकिक और दूसरा अलौकिक। तो लौकिक के अंतर्गत आचार्य ने वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि को ले लिया था और ये कहा था कि वह कभी वाच्यता सह भी होते हैं, अर्थात सशब्द वाच्यता भी उनकी होती है। लेकिन जो स्वशब्द वाच्यताम कदाचित अधिशेते, ये आचार्य ने पहले कहा है, वस्तुध्वनि अलंकार ध्वनि। लेकिन जो रसध्वनि है वो रसध्वनि वाच्य सामर्थ्याक्षिप्त एव। तो रस, रसध्वनि जो होती है वो वाच्य सामर्थ्याक्षिप्त ही होती है, रसध्वनि कभी भी वाच्यता सह नहीं होती। तो सएव से यहाँ पर तात्पर्य वस्तुतः तीनों प्रकार के प्रतिमानार्थ से है, लेकिन आचार्य का उद्देश्य यहाँ पर रसध्वनि को काव्य की आत्मा के रूप में प्रतिष्ठापित करना है। स्त्री पुंसौ मिथुनौ द्वंद्वम युग्मं तो युगलम युगम, ये कोश उद्धृत कर रहे हैं आचार्य पौडेल जी। तो द्वंद्व का अर्थ है जोड़ा। तो क्रौंच द्वंद्व वियोगोत्थः, क्रौंचस्य यह द्वंद्वः तस्य यह वियोगः तेन उत्थः शोकः। तो ये बात आगे विचार करेंगे कि यह करुण रस है कि विप्रलंब विप्रलंब और करुण इत्यादि के भेद पर आचार्य आगे विचार करेंगे। देखिए, इसी ये जो घटना है, ये घटना वस्तुतः है वाल्मीकि रामायण की। तो वाल्मीकि रामायण के बालकांड में महर्षि वाल्मीकि का वर्णन है तपसा तमसा नदी के तट पर, और वे विचरण करते हुए किसी व्याध के द्वारा क्रौंच और क्रौंची के मिथुन में से एक का वध होते हुए देखते हैं। अब ये भी बड़ा भारी विवाद है कि क्रौंच मारा गया कि क्रौंची मारी गई। तो कुछ मानते हैं कि क्रौंच मारा गया और कुछ मानते हैं कि क्रौंची मारी गई। लेकिन वस्तुतः वाल्मीकि रामायण की कथा के अनुसार वध हुआ था क्रौंच का। तम तम शोणित परीतांगम चेष्टमानम महीतले। दृष्ट्वा क्रौंची रुरोदार्ता करुणम खे परिभ्रमा। तो क्रौंची रुरोद तो मारा गया था वस्तुतः वाल्मीकि रामायण में क्रौंच। इसलिए निहत सहचर मानना चाहिए, निहत सहचरी मान, ये भी बात आगे यहाँ पर आएगी। तो वाल्मीकि रामायण की उस कथा की ओर आचार्य ने इतिहास प्रसिद्ध उस कथा की ओर यहाँ पर संकेत करते हुए रसध्वनि की काव्यात्मता को प्रतिष्ठापित किया है कि यदि इतनी सरसता, इतनी ऐसा ऐसा करुण रस का स्थायी भाव शोक कवि की हृदय में उत्पन्न न होता तो काव्य का निर्माण न होता। तो काव्य निर्माण में हेतु क्या है? वही रसध्वनि की अनुभूति, कवि के चित्त में होने वाली रसध्वनि की अनुभूति। तो क्रौंच और क्रौंची के युगल में से व्याध के द्वारा मारे गए क्रौंच को क्रौंच को, क्रौंच के वध से जब क्रौंची विलाप करती है तो उस विलाप को सुनकर कवि के हृदय में स्थित जो स्थायी भाव है, वो तन्मयी भाव को प्राप्त होकर करुण रस में परिणत हो जाता है और जब वह अत्यधिक परिपुष्ट होता है तो वह कविता के रूप में उच्छलित हो जाता है, कविता के रूप में प्रकाशित हो जाता है। तो एक बात आप ध्यान में रखिएगा कि एक तो कवि हैं जो लोक के हैं, वाल्मीकि कौन? जो लोक में पाए जाते हैं, जिनका तमसा नदी के तट पर आश्रम है। लेकिन यहाँ हम किस कवि का, किस वाल्मीकि का विचार कर रहे हैं, किन वाल्मीकि महर्षि का विचार कर रहे हैं? तो यहाँ हम जिन वाल्मीकि महर्षि का विचार कर रहे हैं, वो वाल्मीकि महर्षि वे हैं जिनका वाल्मीकि रामायण में चित्रण किया गया है। यदि हम लोक के वाल्मीकि को मान लेंगे तो कविता का उद्भव नहीं हो सकता। ये बात आगे जाके आचार्य कहेंगे। तो हमें उस महर्षि वाल्मीकि को लेना है जो महर्षि वाल्मीकि वाल्मीकि रामायण के बालकांड में एक रामायण के पात्र के रूप में चित्रित हैं। तभी वे अलौकिक अनुभूति तक पहुँच सकते हैं। तो उन्हीं वाल्मीकि को हमको लेना है। तब नीचे देखिए आचार्य क्या कहते हैं।
विविध वाच्य वाचक रचना प्रपंच चारुण काव्यस्य सएवार्थ सारभूतः। देखिए, केवल ध्वनन व्यापार की उपस्थिति से आप ध्वनि काव्य नहीं मान सकते। यहाँ पर ध्वनन व्यापार है, व्यंग्यार्थ को प्रतीत कराने की योग्यता वाला ध्वनन व्यापार शब्दार्थनिष्ठ है, अतः यह काव्य शब्दार्थ युग्म ध्वनि ध्वनि काव्य कहलाने लगा। ये आचार्य का कहना है। तो आचार्य यहाँ पर कहते हैं कि ध्वनन व्यापार तो होना चाहिए, लेकिन वह जो धनन व्यापार है, वह धन व्यापार विविध वाच्य वाचक रचना प्रपंच चारुण काव्यस्य सएवार्थ सारभूत। है तो धन व्यापार विविध वाच्य वाचक और रचना रचना से आप अलंकार गुण आदि का समावेश ले लेंगे। उनके प्रपंच से जो चारुण काव्य से, चारुण ये षष्ठी है तो विविध वाच्य वाचक रचना प्रपंच चारुण, इस बात को पहले भी कह चुके हैं। गुणालंकारोपस्कृत शब्दार्थ पृष्ठपाती ध्वनि ही। गुण और अलंकार से उपस्कृत शब्दार्थ के ऊपर विराजमान होता है ध्वनि। अर्थात केवल ध्वनन व्यापार के रहने से या व्यंजना व्यापार के शब्दार्थनिष्ठ होने के कारण हम उसे ध्वनि काव्य नहीं कह लेंगे। अपितु उस ध्वनन व्यापार के साथ विविध वाच्यवाचक रचना प्रपंच का भी उपस्थित होना चाहिए। और वह जो विविध वाच्यवाचक रचना प्रपंच है, वह काव्य में सुंदरता को लाता है। चारुण काव्यस्य स एव अर्थ सारभूत। तो काव्य में चारुता आती किससे है? तो शब्दार्थनिष्ठ सौंदर्य से और शब्दार्थनिष्ठ सौंदर्य में सहायक बनते हैं गुणालंकार का संयोग। तो ये यहाँ पर समझ लीजिए, वाच्य का अर्थ है अर्थ, वाचक का अर्थ है शब्द और रचना का अर्थ है उनमें पाया जाने वाला, उनको उपस्कृत करने वाले गुणालंकार आदि तत्व। ये बात प्रारंभ में ही कही थी। तो शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम तत्र शब्दगताश्चारुत्व हेतवः अनुप्रासादय अर्थगताश्चारुत्व हेतवः उपमा उपमादय। ये सब बातें आचार्य प्रारंभ में कह चुके हैं तो उसी की ओर फिर से संकेत कर रहे हैं। और ये एक प्रकार का नहीं होता, देखिए इसमें विविध शब्द भी जुड़ा है और प्रपंच शब्द भी जुड़ा हुआ है तो अनेक प्रकार के। और उस रचना के प्रपंच से, और एक प्रकार की रचना नहीं होती, अनेक प्रकार की रचनाओं से मनोहर जो काव्य होता है, कवि कर्म काव्यम, सैवार्थ सारभूत, उस काव्य का वही एक अर्थ सारभूत होता है। तो वही एक अर्थ से तात्पर्य यहाँ पर प्रतीयमानार्थ से है। लेकिन प्रतीयमानार्थ के अंतर्गत आप वस्तु अलंकार रस तीनों को यदि लेते हैं तो इसमें से आचार्य का संकेत वस्तुतः रसादि लक्षण ध्वनि की ओर है। क्योंकि वस्तु और अलंकार के अनंतर आचार्य ने प्रतिमानम पुनर्न्य देव इस कारिका के अंत में रसादि लक्षण ध्वनि को प्रस्तुत किया था। तो सएवार्थ वही एक अर्थ, अर्थात प्रतिमानार्थ और प्रतिमानार्थ में भी जो रसध्वनि रूपी अर्थ है, रसादि लक्षण ध्वनि है, वह सारभूत होता है। सारभूत अथवा मतलब काव्यात्मभूत होता है। तो आत्मा शब्द ऊपर कहा था और नीचे वहाँ आचार्य ने कह दिया सारभूत। स एवार्थ सारभूत, वही वस्तुतः काव्य में काव्यत्व का आधायक होता है। इसलिए वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि भी चमत्कारकारी तभी होती हैं जब वो रस निष्पत्ति में सहायक हों या रस पर्यवसायी हों। यदि वो रस पर्यवसायी नहीं होंगे वस्तु ध्वनि और अलंकार ध्वनि तो हम उनको ग्रहण नहीं करेंगे। उनको काव्यात्मा के रूप में या काव्य के चमत्कारकारी तत्व के रूप में हम उनका ग्रहण नहीं करेंगे। तो का उदाहरण दिया इन्होंने? तथा च आदिकवेः वाल्मीकेः निहत सहचर विरह कातर क्रौञ्चाक्रन्द जनित शोक एव श्लोकतया परिणतः। शोक क्या है? स्थायी भाव है। कल हमने स्थायी भाव के विषय में आपको बतलाया था कि सहृदय के चित्त में संस्कार रूप में जन्मना पड़े रहने वाले स्थायी भाव होते हैं। संस्कार इनका बना रहता है। लोक से ये परिपुष्ट होते हैं। विभावादि सामग्री से के साथ तन्मयी भाव से तदनुरूप चित्तवृत्ति उत्पन्न होती है और वही चित्तवृत्ति जब प्रधान हो जाती है तो आनंदांश के साथ मिलकर सहृदय को चमत्कृत करती है। संवित चेतना के आनंदांश के साथ मिलकर सहृदय को चमत्कृत करती है। ये बातें कल हम रसादि लक्षण ध्वनि के प्रसंग में विचार कर चुके हैं। तो कहते हैं कि तथा च आदि कवि है वाल्मीकि हैं। वाल्मीकि जो आदि कवि हैं, उनके वाल्मीकि शोक एवं श्लोकतया परिणत। यहाँ ले लीजिए तो वाल्मीकि को जो षष्ठी विभक्ति है उसका अन्वय कर लीजिए आगे। शोक एवं, वाल्मीकि आदि कवि शोक ऊपर कहा, नीचे वाल्मीकि शोक एवं श्लोकतया परिणत। कीदृश शोक जनित, समुत्पन्न। कथम जनितः? आक्रंदेन जनितः। कस्याः आक्रंदेन तो क्रौञ्च्याः आक्रंदेन।
क्रौंची के आक्रंद से। कीदृशी सा चासु कौंची? तो कातरा। तो कथम कातरा? विरहेण कातरा। तो कस्य विरह? सहचरस्य विरह। कीदृशश्चासौ सहचरः? तो निहतः। निहत मतलब मारा गया। तो निहतः यह सहचरः, तस्य यह विरहः। तेन कातरा यः क्रौंची, तस्याः यः आक्रन्दः, विलापः। तेन जनितः शोकः। कस्य शोकः? वाल्मीकेः शोकः। वाल्मीकिः कीदृशः वर्तते? आदिकविः। तो आदिकवेः वाल्मीकेः शोकः श्लोकतया परिणतः। ठीक है? इस पर पूरा विचार आप इस इस, इससे संबंधित जो बातें हैं, ये हम रसादि लक्षण ध्वनि के प्रसंग में कर चुके हैं। तो देखिए, यहाँ पर विभावानुभाव सब कथित हैं। विभाव कौन है यहाँ पर? तो विभाव यहाँ पर है क्रौंच और क्रौंची, और अनुभाव है क्रौंची का आक्रंद। तो विभाव और अनुभाव से समुत्पन्न तो शोक उत्पन्न किसमें हो रहा है? तो शोक उत्पन्न हो रहा है वाल्मीकि रामायण के प्रथम कांड में प्रस्तुत वाल्मीकि नामक पात्र तमसा नदी के तट पर निवास करने वाले वाल्मीकि नामक पात्र के चित्र में। तो कविता के, कवितानिष्ठ वाल्मीकि हैं, लोकनिष्ठ वाल्मीकि नहीं है। यदि लोकनिष्ठ वाल्मीकि को यदि आप स्वीकार करेंगे तो लोकनिष्ठ वाल्मीकि के चित्त में उत्पन्न होने वाला श्लोक, शोक कभी भी श्लोक या कविता के रूप में परिणत नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये बात और आगे आचार्य विचार करेंगे, आचार्य आनंद वर्धन, क्योंकि जो व्यक्ति शोकमग्न हो गया, वह श्लोक नहीं बना सकता। उसकी चेतना इतनी दीप्त नहीं होती कि उसकी वाणी से कविता निकल आए। तो इसलिए हमको यह वाल्मीकि मानना पड़ेगा, लौकिक नहीं अपितु अलौकिक वाल्मीकि, जो कि वाल्मीकि रामायण में एक पात्र के रूप में चित्रित हैं। तो क्रौच्याक्रंद जनित शोक एवं श्लोकतया परिणत। तो विभाव भी कथित है, अनुभाव भी कथित है। तो इस विभावानुभाव के साथ तन्मयी भाव को प्राप्त कर जाता है कविनिष्ठ शोक। तो कविनिष्ठ जो शोक की चित्तवृत्ति है, वो इस विभावानुभाव के साथ तन्मयी भाव को प्राप्त करके जागृत हो जाती है, जाग जाती है। तो शोक रूपी जो स्थायी भाव है कविनिष्ठ, वो क्या होता है? जाग जाता है, अनुभव में आने लगता है। और अनुभव में आकर वो इतना परिपुष्ट हो जाता है कि वही कवि की वाणी में मां निषाद प्रतिष्ठाम त्वम अगम शाश्वती समाह इस श्लोक के रूप में निकल पड़ता है। अब एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर दो विशेषताएँ महर्षि वाल्मीकि की अभिव्यंजित हो रही हैं इस वृत्तांत से। एक तो विशेषता अभिव्यंजित हो रही है कि वो अत्यंत भावुक हैं। जो भावुक होगा वही कविता कर सकता है, जिसमें भावित होने की योग्यता है। और जिसमें भावित होने की योग्यता नहीं है, वो कविता नहीं कर सकता। तो उस दृश्य को अन्य लोगों ने भी देखा होगा, क्रौंची के आक्रंद को। लेकिन यहाँ पर कवि ही एकमात्र वहाँ पर उपस्थित कवि ही एकमात्र उस दृश्य को देखकर इतना अधिक भावित हो जाता है कि उसकी वाणी श्लोक के रूप में परिणत हो जाती है। हाँ प्राचेतश्चादि कवि स्यान मैत्रा वरुणिष्ट सह वाल्मीकि। उनको प्राचेतस भी कहा जाता है, प्रचेताया प्राचेतस, प्राचेतसः। तो आदि कवि स्यान मैत्रा वरुणिश्च सह, ये कोश है, पौडेल जी उद्धृत कर रहे हैं। तो हमें उस प्रक्रिया पर विचार करना है जिस प्रक्रिया से महर्षि वाल्मीकि के चित्त में उपस्थित होने वाला शोक श्लोक के रूप में परिणत हुआ। तो विभाव भी उपस्थित है, अनुभाव भी उपस्थित है, क्रौंच क्रौंची और उन और क्रौंची का आक्रंदनीय अनुभव वहाँ पर उपस्थित है। इस अनुभव और विभाव के साथ जो वाल्मीकि महाकवि हैं, उन महाकवि का चित्त तन्मयी भाव को प्राप्त कर जाता है, तदरूप में परिणत हो जाता है और उससे उनके चित्त में उत्पन्न होती है शोक की, शोक रूपी स्थायी भाव, शोक रूपी स्थायी भाव की चित्तवृत्ति। और वही चित्तवृत्ति पुष्ट होकर उनकी वाणी के रूप में निकल पड़ती है और जिसे हम आदि प्रथम कविता कहते हैं। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो आदि कवेर वाल्मीकि है निहत सहचर विरह कातर क्रौंचाक्रंद जनित शोक एवं श्लोकतया परिणतः। देखिए, लोक में और कविता में अंतर है। लोक का जो शोक है वो वास्तविक है और वह जिस करुण रस में परिणत होगा वह करुण रस आनंददायक नहीं होगा, वो दुखैक रूप होगा।
लेकिन जब वही कविता में उपस्थित हो जाता है तो कविता में उपस्थित होकर वह केवल और केवल आनंदिक रूप होता है, उसकी अनुभूति केवल और केवल आनंदिक रूप होती है। तो लोक की करुणा और काव्य की करुणा, काव्य से जनित करुणा में यही अंतर है। इसीलिए इसको अलौकिक कहा जाता है। अलौकिक से तात्पर्य है लोके अन्यत्र दुर्लभ। तो लोके अन्यत्र दुर्लभ कथम यतो ही या सामग्री वर्तते सा सामग्री काव्य मात्रैक लभ्या। वो सामग्री क्या है? विभावानुभाव रूप। इसे लोक से हटकर हम विचार यहाँ पर करेंगे। तो विभाव और अनुभाव, जैसे लोक का दुष्यंत और लोक की शकुंतला, और जब वह महाकवि कालिदास के द्वारा अभिज्ञान शाकुंतल में पात्र के रूप में प्रस्तुत कर दी जाती है तो विभावानुभाव के रूप, विभाव के रूप में हमारे सम्मुख उपस्थित होते हैं और उनकी सारी चेष्टाएँ अनुभाव इत्यादि के रूप में हमको आह्लादित करती हैं। लेकिन यदि वो लोक में हैं, वास्तविक हैं, तो उनके द्वारा की गई चेष्टाओं के आधार पर हम रसानुभूति नहीं कर सकते। इसीलिए आचार्य भट्टनायक ने साधारणीकरण की प्रक्रिया प्रस्तुत की और इसी को आचार्य अभिनवगुप्त ने प्रस्तुत किया, संबंध विशेष स्वीकार परिहार नियमान अध्यवसाय, न ममैवैते न शत्रुरेवेते न तटस्थस्यैवैते। ये तीन ही प्रकार के संबंध लोक में बनते हैं। एक मेरा संबंध, एक शत्रु का पराये का संबंध और एक तटस्थ संबंध जो इन दोनों से ही अलग है, उदासीन का संबंध। तो इन तीनों ही प्रकार को उसे संबंध से रहित अनुभूति होती है काव्य से उत्पन्न होने वाले पदार्थों की विभाव अनुभव। तो इसलिए लोक और कविताजन्य जो अनुभूति है, लोकजन्य अनुभूति और कविताजन्य अनुभूति में यही अंतर है कि लोकजन्य अनुभूति सुख दुखात्मक होती है, लेकिन कविताजन्य अनुभूति केवल और केवल सुखात्मक ही होती है। अतः कविता में यदि आप करुणा का आधान, करुणा का वर्णन करते हैं, काव्य के माध्यम से आप करुणा का अध्ययन करते हैं और उससे जो शोक आपके चित्त में उत्पन्न होता है वह शोक कभी भी आपको दुख प्रदान नहीं करेगा। इसमें कारण क्या है? तो इसमें कारण है काव्य रूपी कला के माध्यम से उस भाव का निकलना। तो कलयति कला, तो कला का ये वैशिष्ट्य है कि उसके माध्यम से निकलने वाला प्रत्येक पदार्थ केवल आनंदिक रूप होता है। तो अतः यहाँ हमको उस वाल्मीकि को ग्रहण करना है जो वाल्मीकि वाल्मीकि रामायण के बालकांड में प्रस्तुत हैं। उस वाल्मीकि को नहीं ग्रहण करना है जो वाल्मीकि लोक में उपस्थित हैं। लोक में उपस्थित वाल्मीकि यहाँ पर ग्राह्य नहीं है। अब इसके बाद आचार्य कहते हैं कि देखिए कहीं कहीं निहत सहचर विरह कातर क्रौंचा क्रंद जनित की जगह निहत सहचरी विरह कातर क्रौंचा क्रंद जनित ऐसा भी पाठ मिलता है। लेकिन उसको भी यहाँ पर इसी अर्थ में लेते हैं कि मारा तो गया था क्रौंच और विलाप कर रही थी क्रौंची। तो इसका विग्रह एक विलक्षण तरीके से किया जाता है। जब आप नियत सहचर की जगह नियत सहचरी कर देंगे और विरह कातर क्रौंची की जगह विरह कातर क्रौंच कर देंगे और पाठ बनाएँगे नियत सहचरी विरह कातर क्रौंचा क्रंद जनित। तो इसका कुछ व्याख्याकारों ने एक विलक्षण अन्वय किया है, विग्रह किया है, अन्वय नहीं, विग्रह किया है। वो विग्रह भी आप देख सकते निहत सहचरी विरह कातर क्रौंच। तो मारा गया कौन बाण से? तो बाण से मारा गया क्रौंच। बाण लगा किसको? क्रौंच को। तो उसको समझ में आ गया कि अब हमारा सहचरी के साथ अर्थात क्रौंची के साथ विरह होने वाला है। तो निहतः अतएव सहचरी विरह कातर यह क्रौंच तदुद्देश्यक क्रौंची कर्तृक यह आक्रांद आक्रंद तज्जनित शोक। तो निहतः मारा गया या बाण से विद्ध जो क्रौंच, जो कि कातर है, क्यों सहचरी विरह से कातर है? और उसको उद्देश्य करके, नियत सहचरी विरह कातर क्रौंच को उद्देश्य करके क्रौंची कर्तिक यह आक्रंद, क्रौंची के द्वारा किया गया जो आक्रंद है, तज्जनित शोक। ये विग्रह करके यहाँ पर आचार्य लोग ले लेते हैं कि मारा तो गया था क्रौंच और शोक उत्पन्न हुआ क्रौंची के चित्त में, जो मर गया उसमें तो शोक उत्पन्न होगा नहीं। और इसके समर्थन में वही महर्षि वाल्मीकि वाणी को देते हैं कि तम शोणित परीतांगम चेष्टमानम महीतले दृष्ट्वा क्रौंची रुरोदार्था, क्रौंची रुरोदार्था, क्रौंची जो थी वो रोई। अब इसके आगे विचार करते हुए आचार्य कहते हैं शोको ही करुण रस स्थायी भाव है। शोक क्या है? करुण रस का स्थायी भाव है।
करुण रसस्य स्थायी भाव। प्रतीयमानस्य अन्य भेद दर्शने भी रसभाव मुखे नैवोपलक्षणम प्राधान्यात। ये पंक्ति थोड़ी टेढ़ी है। देखिए, प्रतीयमान, प्रतीयमानम पुनरन्य देव ये आप विचार कर चुके हैं इसके पहले। तो प्रतीयमानस्य अर्थस्य एकस्तत्र वाच्यार्थः वर्तते, द्वितीयस्तत्र प्रतीयमानार्थः वर्तते। तो प्रतीयमानार्थो भी वाच्यार्थ भूमिकायां प्रतिष्ठितः। तो प्रतीयमानस्य अर्थस्य अन्य भेद दर्शनेपि तो अन्य शब्द कहने की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि यहाँ पर जो वर्णन है, ये रस का ही वर्णन है। रसादि लक्षण प्रतीयमानास्य, प्रतीयमानार्थस्यैव अत्र उपादानम। रसादि ध्वनि ही रसभाव तदाभास इत्या रसादि ध्वनि रूपी जो प्रतीयमानार्थ है, उसी का यहाँ पर इतिहास मुखे न उपादान किया गया है, क्योंकि शोक श्लोकत्व आगत है। अच्छा वाल्मीकि की जो दो विशेषताएँ थी, उन दो विशेषताओं में एक तो विशेषता वो थी कि वो अत्यंत भावुक थे। कि क्रौंची जो एक तिर्यक योनि की प्राणी है, एक पक्षी है, उसके शोक को देखकर उनका चित्त इतना अधिक करुणा से आक्रंद हो गया कि उनकी वाणी श्लोक बन के प्रस्फुटित हो गई। तो श्लोक बन के वाणी के प्रस्फुटित होने में वाल्मीकि की दूसरी विशेषता अभिव्यंजित होती है, वो विशेषता है उनकी कारयित्री प्रतिभा। राजाचार्य राजशेखर ने प्रतिभा दो प्रकार की मानी थी, एक भावयित्री प्रतिभा और दूसरी कारयित्री प्रतिभा। तो भावयित्री प्रतिभा तो सभी में होती है, ये ये भावुका संति, अर्थात काव्यास्वादन प्रवृत्ता, काव्यास्वादने प्रवृत्ता संति, या काव्य रसस्य आस्वादने प्रवृत्ता संति। काव्य से उत्पन्न होने वाले रस का आस्वादन करने के लिए प्रवृत्त होने वाले सभी सहृदयों में भावयित्री प्रतिभा उपस्थित रहती है, लेकिन सभी में कारयित्री प्रतिभा उपस्थित नहीं होती है। आस्वादन की योग्यता तो सब में है, लेकिन सभी में उस आस्वादन के अनंतर उसको श्लोक रूप में उपस्थित करने की योग्यता नहीं होती। तो यहाँ पर वाल्की, वाल्मीकि में भावयित्री प्रतिभा भी है कि वो अत्यंत भावुक है, और महर्षि वाल्मीकि में कारयित्री प्रतिभा भी है कि वो अपनी उस भावना को छंदोमयी वाणी में प्रस्तुत करने में समर्थ भी हैं। तो काव्यकरण की जो प्रतिभा है वो भी उनके अंदर उपस्थित है। अब प्रतीयमानस्य अन्य भेद दर्शने भी प्रतीयमानस्य रसादि लक्षण यह भेदः वर्तते, तदतिरिक्ताः तदतिरिक्तौ द्वौ भेदौ वर्तेते, एकस्तत्रास्ति वस्तुध्वनि, द्वितीयस्तत्रास्ति अलंकारध्वनिः। तो रसादि लक्षण ध्वनि से अतिरिक्त भेदों के भी प्रतीयमान के उपस्थित होने पर दर्शने भी उनके उनके दिखाई देने पर भी रसभाव मुखे नैवोपलक्षणम प्राधान्यात।
क्योंकि यहाँ पर रस और भाव मुखे नहीं, वह भाव शब्द से यहाँ पर लेंगे व्यभिचारी भाव। क्योंकि स्थायी जुड़ गया किसके साथ? रस के साथ। तो रस और भाव भाव से तात्पर्य यहाँ पर व्यभिचारी, मुखे नहीं व उपलक्षणम प्राधान्यात। तो वस्तुतः प्रधान रूप से रस ही चमत्कारकारी होता है। लेकिन कभी कभी और भाव तो रस पर्यवसायी यदि हो गया तो उसका अप्राधान्य हो गया, लेकिन कहीं कहीं भाव भी चमत्कारकारी होते हैं, ये आचार्य ने कहा। लेकिन जो वस्तुध्वनि है और जो अलंकार ध्वनि है, अन्य भेद जो प्रतीयमान के हैं, वो चमत्कारकारी तभी होंगे जब वे रस पर्यवसायी होंगे। यदि वे रस पर्यवसायी नहीं होंगे तो उनको हम चमत्कारकारी नहीं मानेंगे, ये आचार्य ने कहा। तो प्राधान्यात से तात्पर्य है, प्राधान्यात अर्थात रस पर्यवसानात इत्यर्थः। तो रस भाव मुखे नैवो उपलक्षणम, रस और भाव इन दो ही रूप में से हम यहाँ पर उपलक्षण कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर प्राधान्यात अर्थात रस पर्यवसानाद इत्यर्थः। सर्वे भी ये प्रतिमान भेदाः वर्तन्ते ते सर्वे भी भेदा रस तो होता ही है, लेकिन ये वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि या भावध्वनि जो भी है ते सर्वे भी रस पर्यवसायिनः भवन्ति, अर्थात पार्यंतिक रूप से वह रस प्रतीति ही कराते हैं। तो आगे ये सब बातें आएँगी। तो भावग्रहणेन व्यभिचारिणोपि चर्व्यमाणस्य तावन्मात्रा अविश्रांतावपि स्थायी चर्वणा पर्यवसानोचित रस प्रतिष्ठापन रसित प्रतिष्ठाम अनवाप्यापि अनवाप्यापि प्राणत्वं भजतीत्युक्तम। ये यहाँ पर बात है जो अंत में आचार्य ने, अभिनव गुप्त ने यहाँ पर कही है। तो और भी बहुत सी चीजें आचार्य अभिनव गुप्त ने नीचे कही है, उसको हम देख सकते हैं। तो स एवेति प्रतीयमान मात्रेपि प्रक्रांते, तो जितने भी भेद हैं वो सभी के सभी प्रतिमान रूप हैं। वस्तुध्वनि, अलंकार ध्वनि, रसध्वनि सभी क्या है, भावध्वनि सभी क्या है आपके प्रतिमान रूप हैं। लेकिन तृतीय एव रसध्वनि मंतव्य। तो यहाँ पर एव पद से, सएव अर्थ में एव पद से हम किसको लेंगे? रसध्वनि को ही लेंगे। क्यों? इतिहास बलात् प्रक्रांत वृत्ति ग्रंथार्थ बलाच्च, क्योंकि इतिहास में ऐसी, ऐसा उद्धरण मिलता है कि रसध्वनि ही प्रधान होती है और प्रक्रांत वृत्ति ग्रंथार्थ बलाच, प्रक्रांत जो वृत्ति ग्रंथ है उसके बल से भी। तो इसके ठीक पूर्व रसादि लक्षण ध्वनि का आचार्य ने विवेचन किया था और वहाँ भी यही बात कही थी कि वस्तुलंकार ध्वनि रस पर्यवसायी होने के कारण ही ग्राह्य होती हैं। तेन रस एव वस्तुतः आत्मा, इसलिए रस ही क्या है? काव्य की आत्मा है। वस्तुलंकार ध्वनि तो सर्वथा रसम प्रति पर्यवस्येते इति वाच्यादुत्कृष्टौ तौ इत्यभिप्रायेण ध्वनि काव्यस्यात्मेति सामान्येनोक्तम। तब प्रश्न खड़ा होगा कि काव्यस्य आत्मा ध्वनि ही। ऐसा आपने सामान्य रूप से कहा। वहाँ तो आपने रसध्वनि नहीं कहा, काव्यस्य आत्मा रसध्वनि, और यहाँ आके आप रसध्वनि को प्रधान बना रहे हैं। तो प्रारंभ में तो आपने ध्वनि ये सामान्य अर्थ में कहा था। तो जितने भी ध्वनि के रूप हैं, वस्तु ध्वनि, अलंकार ध्वनि, रसध्वनि, सभी काव्यात्मा बन जाएँगे। तो उसका ये समाधान करते हैं कि रस एव वस्तुतः आत्मा। पूर्व पक्ष ये है कि ध्वनि यह सामान्य अर्थ आपने प्रारंभ में लिया था और यहाँ आप और आप रसध्वनि को काव्य की आत्मा प्रतिपादित कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों? अन्य भेदों का क्या होगा? तो उसी पर विचार करते हैं कि रस एव वस्तुतः आत्मा, वस्तुलंकार ध्वनि तो सर्वथा रसम प्रति पर्यवस्येते। रस ही वस्तुतः काव्य की आत्मा होता है, रसध्वनि ही काव्य की आत्मा होता है, और वस्तु और जो अलंकार ध्वनि है, वे वस्तु, है?
जितेंद्र खड़ा है। जितेंद्र आया है। उस लेख देने को बुलाया था।
आते हैं, रोक लो।
ठहर का बैठा है।
वस्तु और अलंकार ध्वनि है, वो तो सर्वथा रसम प्रति पर्यवस्येते। वे तो रस के प्रति ही पर्यवसित होते हैं, अर्थात अंत में उनका भी पर्यवसान रस प्रतीति में ही होता है। इति वाच्याद उत्कृष्ट, इसलिए ये दोनों क्या हैं? वाच्य से उत्कृष्ट हैं। देखिए, आचार्य ने कहा था कि लौकिक और अलौकिक तो लौकिक में वस्तुध्वनि अलंकार ध्वनि को लिया था और कहा था कि स्वशब्द वाच्यताम कदाचित अधिशेते। तो लौकिक जो वस्तु ध्वनि और अलंकार ध्वनि है, वो कभी कभी स्वशब्द वाच्यता को प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन रसध्वनि स्वप्ने भी स्वशब्द वाच्यो न भवती। और फिर स्वशब्द वाच्यता के जो दो रूप थे, एक तो रस शब्द वाच्यता और दूसरे विभाव अनुभाव व्यभिचारी व्याव्यता इसका विस्तार के साथ आचार्य ने विवेचन इसके पूर्व किया।
तो इसीलिए ये वाच्यादुत्कृष्ट वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि रस पर्यवसायी होते हैं, इसलिए ये वाच्य से उत्कृष्ट होते हैं। तौ इत्यभिप्रायेण ध्वनि काव्यात्मेति सामान्य उक्तम। इसीलिए हमने प्रारंभ में विशेष रूप से रसध्वनि न करके ध्वनि इस एक सामान्य शब्द का प्रयोग किया। रसध्वनि न करके हमने वहाँ ध्वनि इस सामान्य शब्द का वहाँ पर प्रयोग किया। ये आप पकड़ लीजिए। इसके बाद कहते श्लोक इति। क्रौञ्चस्य द्वंद्व वियोगेन सहचरी हरणोद्भूतेन साहचर्य ध्वंसेनोत्थितो यह शोकः। तो ये कथा हम आपको बता ही चुके हैं कि शोक इति शोक श्लोकत्वमागतः और नीचे जो आचार्य ने कहा, शोक एवं श्लोकतया परिणतः। तो शोक इति तो किसका शोक? तो क्रौंचस्य द्वंद्व वियोगेन सहचरी हनुनोद्भूतेन साहचर्य ध्वंसेनोत्थितो यह शोक। यहाँ पर बात पलट दी आचार्य अभिनवगुप्त ने। आचार्य अभिनवगुप्त ने सहचरी हनुनोद्भूतेन यहाँ पर कह दिया। जबकि सहचर हनुनोद्भूतेन यह बात प्रमाणित होती है किससे? वाल्मीकि रामायण से। दृष्टवा क्रौंची रुरोदाता तो द्वंद्व वियोगेन सहचरी हरणोद्भूतेन साहचर्य ध्वंसेन उत्थितो यह शोक। साहचर्य ध्वंस का अर्थ क्या है? कि देखिए, विप्रलंब श्रृंगार और करुण में अंतर है। विप्रलंब श्रृंगार में वियोग प्रधान होता है। वियोग से तात्पर्य है कि दोनों अलग रहते हैं। जैसे मेघदूत में एक अलकापुरी में थी और दूसरा जो यक्ष था वो कहाँ था? तो यक्ष था रामगिरी में। तो स्थानकृत वियोग वहाँ पर है, लेकिन दोनों जीवित हैं यह निश्चित था। इसीलिए मेघ जब यक्षी के पास पहुँचता है तो सबसे पहले क्या कहता है? भर्तुर्मित्रम अविधवे, भर्तुर्मृतम प्रियम अविधवे विद्धिमाम अम्बुवाहम तो पहला ही संबोधन उसने कहा अविधवे। अविधवे कहने से उसकी चेतना जाग गई। उसकी चेतना में बल आ गया कि अभी यक्ष जीवित है, इतना समय बीतने से वो मरा नहीं। तो साहचर्य ध्वंस तो करुण रस में शोक में जब शोक रूपी स्थायी भाव उत्पन्न होता है या जो करुण रस, शोक शोक रूपी स्थायी भाव जो करुण रस होता है, उसमें से दो में से एक का नित्य वियोग हो जाता है। लेकिन विप्रलंब श्रृंगार में दोनों उपस्थित रहते हैं। केवल स्थानकृत वियोग उनमें होता है।
दोनों में से एक नष्ट नहीं होता। यह आश्वासन वहाँ पर बना रहता है। इसलिए विप्रलंब श्रृंगार सापेक्ष होता है, जबकि शोक जो है वह निरपेक्ष होता है। ये बातें आगे आचार्य कहेंगे। तो हनुनोद्भूतेन साहचर्य धन से उत्थितो यह शोक स्थायी भाव स्थायी भाव निरपेक्ष भावत्वात्। वो जो शोक रूपी स्थायी भाव है, वो निरपेक्ष भावत्वात्। विप्रलंब श्रृंगारोचित रति स्थायी भावाद अन्य एव। तो विप्रलंब श्रृंगार के उचित जो रति स्थायी भाव है, उससे वह भिन्न ही होता है। क्योंकि विप्रलंग श्रृंगारोचित जो रति स्थायी भाव है, वो सापेक्ष होता है। अर्थात उसमें से दोनों में से दोनों दोनों की उपस्थिति अपेक्षित होती है। यदि दोनों उपस्थित नहीं रहेंगे तो वो करुण रस हो जाएगा। वो शोक में विप्रलम्ब श्रृंगार की अपेक्षा वो विप्रलम्ब श्रृंगार के स्थान पर वो करुण रस में परिणत हो जाएगा। इसलिए करुण रस में किसी भी प्रकार की अपेक्षा नहीं होती, एक का वियोग नित्य हो जाता है। तो यहाँ पर क्रौंच के हनन से क्रौंची के साथ उसका नित्य वियोग उपस्थित है। अतएव यहाँ पर विप्रलिंग श्रृंगार के स्थान पर हम शोक को मानते हैं। स एव तथा भूत विभाव तदुत्थाक्रंदाद्यनुभाव चर्वणया हृदय संवाद, ये बड़ा लंबा पद है और इसमें आचार्य ने वही बात बताई है जो पहले कही है कि तन्मयी भाव को प्राप्त कर जाता है महर्षि का शोक। क्रौंचाक्रंद से उत्पन्न होने वाला जो महर्षि का शोक है, वो क्रौंची के शोक के साथ तन्मयी भाव को प्राप्त कर जाता है और तन्मयी भाव को प्राप्त करके साथ उनके चित्त में जो शोक रूपी चित्तवृत्ति उत्पन्न होती वह है, वह इतनी परिपुष्ट हो जाती है कि वह करुण रस में अनुभूत होने लगती है या श्लोक के रूप में उच्छलित हो जाती है। माँ निषाद प्रतिष्ठान त्वम अगम शाश्वती समाह यत् क्रौंच मिथुनादिकम अवधि काम मोहितम। तो ये बड़ी लंबी पंक्ति है जिसको आचार्य ने यहाँ पर प्रस्तुत किया है। लेकिन इसमें शोकस्थायी भाव फिर दो बार बीच में आया है प्रतिपन्न प्रतिपन्न और अंत में आया है श्लोक रूपताम प्राप्त। इसको आप पकड़ लीजिए। तो शोकस्थायी भाव प्रतिपन्न प्रतिपन्न क्रमाद आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न। फिर आचार्य ने कहा सुचित्त वृत्ति समास्वाद्य साराम प्रतिपन्न। और फिर अंत में आचार्य ने कहा श्लोक रूपताम प्राप्त। ये इस पंक्ति के अन्वय को लगाने का तरीका है। ये पकड़, इस तरीके से हम इसका अन्वय कर सकते हैं। तो शोक स्थायी भाव निरपेक्ष भावत्वाद विप्रलंब ये तो हो गया। तो सएव सएव शोक तथा भूत विभाव तदुत्थाक्रां तदुत्था तदुत्थाक्रंदाद्यनुभाव चर्वणया हृदय संवाद तन्मयी भवन क्रमाद आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न। तो तथा भूत विभाव, अर्थात शोक रूपी तथाभूत जो विभाव है, क्रौंच, उससे या तथाभूत विभाव जो क्रौंची और क्रौंच का हनन और क्रौंची तदुत्थाक्रंदाद्यनुभाव चरवणया उसके उत्पन्न होने वाले आक्रंद के अनुभाव की चरवणा से, अर्थात इतना अधिक उसका आस्वाद किया कि हृदय संवाद तन्मयी भवन क्रमाद हृदय संवाद स्थापित कर लेता है कवि वाल्मीकि उस क्रौंची के साथ और तन्मयी भवन क्रमाद और तन्मयी भाव को प्राप्त हो जाता है। अर्थात जितना शोक क्रौंची के चित्त में उत्पन्न हुआ, लगभग उतना ही शोक क्रौंच के हनन को देखकर महर्षि वाल्मीकि के भी चित्त में उत्पन्न हुआ। तो तन्मयी भवन क्रमाद आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न। तो कह आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न? स्थायी भाव, शोक स्थायी भाव। करुण रसस्य स्थायी भाव, शोक आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न। तो क्रौंची का शोक नहीं, अपितु क्रौंची के शोक के साथ हृदय संवाद को स्थापित करने वाले कवि के चित्त में संस्कार रूप से पड़ा हुआ शोक आस्वाद्य की अवस्था को प्राप्त कर जाता है, अर्थात वह अनुभव में आने लगता है। तो कविगत जो स्थायी भाव है वह अनुभव में आने लगता है। तो इसीलिए सहृदय जो पात्रगत स्थायी भाव है उसका अनुभव नहीं करता है, सहृदय स्वगत स्थायी भाव का अनुभव करता है। और पात्रगत स्थायी भाव के साथ जो विशेषणांश जुड़ा हुआ है, अर्थात शकुंतला विषयक रतिमान या दुष्यंत विषयक रतिमान, तो शकुंतला और दुष्यंत रूपी जो वैशिष्ट्य उस रति के साथ जुड़ा हुआ है, वह रति कवि कविता के द्वारा उपस्थित किए जाने वाले साधारणीकरण व्यापार से समाप्त कर दिया जाता है और जब वो विशेषणांश हट जाता है तो जो रति कविता के माध्यम से सहृदय तक पहुँचती है, वो सामान्य रति होकर पहुँचती है। वो सामान्य रति होने के कारण वो सर्वजन संवेद्य हो जाती है। तो यही कारण है कि एक ही काव्य का श्रवण करने से अनेक व्यक्ति एक समय में चमत्कृत होते हुए दिखलाई देते हैं। लोक में ऐसा नहीं होता। यही है अंतर। लोक से उत्पन्न होने वाले चमत्कार और कविता से उत्पन्न होने वाले चमत्कार से। इसीलिए कविता जन्य चमत्कार को अलौकिक कहा जाता है। अलौकिक से तात्पर्य है लोके अन्यत्र दुर्लभा, या लौकिक माध्यमों से जिसे प्राप्त नहीं किया जा सकता। अलौकिक का तात्पर्य लोकोत्तर नहीं है। लोकोत्तर मतलब लोक से परे नहीं है, अपितु अर्थात लौकिक साधनों से जिसकी उत्पत्ति नहीं हो सकती। हाँ यही चौदहवें सर्ग में रघुवंश के महाकवि कालिदास में कहा है, ताम अभ्यगच्छ द्रुदितानुसारी मुनिकुशेगमा हरणाय यातः। निषाद विद्धांड दर्शनोत्त श्लोकत्वमापद्यते यस्य शोकः। इसी बात को चौदहवें सर्ग में रघुवंश के सीता प्रापय्य वाल्मीकि पदम त्यजैनाम। सीता जी से लक्ष्मण से कहते हैं कि वाल्मीकि के स्थान पर पहुँचा कर चले आना, आश्रम के अंदर मत जाना। तो वाल्मीकि आश्रम के समीप पहुंचाकर रघुवंश महाकाव्य में सीता को छोड़कर लक्ष्मण लौट आते हैं। और ताम अभ्यगच्छत फिर ये घटना आती है तो वो सीता जी की रक्षा करते हैं। ये आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति जीवितकार ने इस पर खूब विचार किया है वक्रोक्ति के प्रसंग में इस श्लोक पर। तो हृदय संवाद तन्मयी भवन क्रमादास्वाद्य मानताम प्रतिपन्न स्थायी भाव। फिर देखिए, करुण रस रूपताम प्रतिपन्न। इसके बाद फिर प्रतिपन्न आया। तो यही जो स्थायी भाव है, आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न, जो वाल्मीकि के हृदय में आस्वाद्य की अवस्था को प्राप्त कर जाने वाला जो स्थायी भाव है, वह करुण रस रूपताम प्रतिपन्न, वही स्थायी भाव करुण रस की, करुण रस के रूप में परिणत हो जाता है। कैसे? तो लौकिक शोक व्यतिरिक्ताम करुण रस रूपताम। तो जो लौकिक शोक से उत्पन्न होने वाला करुण रस है, उस रूप में परिणत नहीं होता। क्योंकि लौकिक शोक से उत्पन्न होने वाला करुण रस तो हमेशा दुखदायी ही होगा, वो आनंद को प्रदान करने वाला नहीं हो सकता।
तो लौकिक शोक व्यतिरिक्ताम करुण रस रूपताम फिर स्वचित्त वृत्ति समास्वाद्य साराम करुण रस रूपताम प्रतिपन्न। ये दो विशेषण दिए। तो स्वचित्त वृत्ति स्व शब्द का अर्थ है यहाँ पर आस्वाद करतु। तो आस्वाद कौन कर रहा है? तो आस्वाद यहाँ पर कर रहे हैं महर्षि वाल्मीकि। तो आस्वाद कर्तु महर्षि वाल्मीकि चित्तवृत्ति समास्वाद्य साराम करुण रस रूपताम प्रतिपन्न, प्राप्त कर जाने वाला। तो चित्तवृत्ति कैसी? तो वो जो चित्तवृत्ति है वो करुण रस रूप चित्तवृत्ति है, जो कि उस क्रौंची के आक्रंद को देख कर महर्षि के चित्त में उत्पन्न हुई। तो सचित्त वृत्ति समास्वाद साराम लौकिक शोक व्यतिरिक्ताम करुण रस रूपताम प्रतिपन्न स्थायी भाव। और पूर्वम आस्वाद्य मानताम प्रतिपन्न तदनंतरम त करुण रस रूपताम प्रतिपन्न स्थायी भाव। अब वह श्लोक रूप में कैसे आता है तो ये तीसरी स्टेज बताई। रस परिपूर्ण कुंभोच्चलनवत, जैसे यावत पूर्णो न चैतेन तावन्नैव वमत्यमुम, ये हृदय दर्पण को आचार्य उद्धृत करेंगे। तो यावत पूर्णो न चैतेन तावन्नैव वमत्यमुम, जब तक घड़ा भरेगा नहीं तब तक वो छलकेगा नहीं। तो हृदय रूपी जो घड़ा था वाल्मीकि महर्षि का, वो करुण रस से इतना अधिक परिपूर्ण हो गया कि वो श्लोक के रूप में उच्छलित हो गया। तो रस परिपूर्ण कुंभोच्चलन चित्तवृत्ति निस्संद स्वभाव वाग विकल्पा वाग विलापादिवच्च। हमारे चित्त में भी जब बहुत अधिक भावुक हो जाते हैं तो हम वाणी के रूप में उसका प्रकाशन करते हैं। तो चित्तवृत्ति प्रवाहित होती है, निस्यंद अर्थात बाहर की ओर बहती है किस रूप में? तो चित्तवृत्ति बाहर के रूप में बहती है, वो वाक विकल्प के रूप में। तो चित्तवृत्ति निस्संद स्वभाव वाक विकल्पा वाग विलापादिवच्च, वाग विलाप के रूप में वो जो हमारी चित्तवृत्ति है वो हृदयगत भावों को प्रकाशित करती है। चित्तवृत्ति जो वाग विलाप के रूप में बाहर हमारी प्रकाशित होती है, हमारे मन में क्या है ये तभी प्रकाशित होता है जब हम उसको वाणी के रूप में प्रस्तुत करते हैं। और समयानपेक्षत्वेपि चित्तवृत्ति व्यंजकत्वादिति नयेन अकृतकतयैव आवेशवशात् समुचित शब्द छंदो वृत्तादि नियंत्रित श्लोक रूपताम प्राप्तः। तो यह श्लोक कैसा है? अव्यवस्थित नहीं है, यह श्लोक पूर्ण व्यवस्थित श्लोक है। क्यों? कि इसमें समुचित शब्द, छंद और वृत्तादि से नियंत्रित है। ये शब्द से और छंदो वृत्तादि नियंत्रित।
समुचित शब्दों से और छंदोवृत्त आदि से यह नियंत्रित है। एक सेट श्लोक आचार्य ने प्रस्तुत किया। वो क्या है? माँ निषाद प्रतिष्ठाम त्वम अगम शाश्वती समय। ये प्रसिद्ध श्लोक है। लेकिन ये कैसा है? तो अकृतक तयैव अकृतक तयैव का अर्थ है अकृत्रिम रूप से, अर्थात स्वाभाविक रूप से। आवेशवशात, आवेश किस चीज़ का? तो हृदय में उत्पन्न होने वाले शोक रूपी चित्तवृत्ति का। समुचित शब्द छंदो वृत्तादि नियंत्रित श्लोक रूपताम, ये श्लोक का विशेषण है, प्राप्त। ठीक है? तो रस परिपूर्ण कुंभोच्चलनवत चित्तवृत्ति निस्संद स्वभाव वाग विकल्प वाग विलापादिवच्च। चित्तवृत्ति का जो निस्संद है, बाह्य बाह्य प्रकाशन है, प्रवाह निस्संद का अर्थ प्रवाह। तो चित्तवृत्ति ही प्रवाहित तो हो जाती है बाहर स्वाभाविक रूप से वाग विलाप के रूप में। ठीक है? समयानपेक्षत्व, समय शब्द का अर्थ है यहाँ पर शब्द संकेत। तो शब्द संकेत की यहाँ पर समयानपेक्षत्वेपि चित्तवृत्ति व्यंजकत्वादिति नयेन अकृतकतयैव। अकृतकतयैव अर्थात अकृत्रिम रूप से आवेशवशात समुचित शब्द छंद ये। तो यहाँ पर मुख्य क्या है? शोकस्थायी भाव आस्वाद्यमानताम प्रतिपन्न समास्वादसाराम सुचित्तवृत्ति समास्वादसाराम प्रतिपन्न श्लोक रूपताम समुचित शब्द छंदो वृत्तादि नियंत्रित श्लोक रूपताम प्राप्त। तो तीन स्टेज हैं। पहले तो उन्होंने देखा, दूसरी स्टेज में वो क्रौंची के करुणा के साथ तन्मयी भाव को प्राप्त हो गए। जब तन्मयी भाव को प्राप्त हो गए तो उनके अंदर स्थित जो करुणा थी वो बहुत अधिक वृद्धि को प्राप्त होकर समुच्छलित हुई। समुच्छलित होने के बाद वही करुणा वाग्विलाप के रूप में बाहर की ओर प्रभावित हो, प्रवाहित हो उठी। लेकिन प्रवाहित किस रूप में हुई? समुचित शब्द छंदो वृत्तादि नियंत्रित श्लोक के रूप में प्रवाहित हुई। तो दो चीज़ आपको आपको ध्यान में रखनी है। एक तो ये जो मुनि है, ये मुनि कौन से हैं? ये मुनि हैं जिनका वाल्मीकि रामायण में कवि ने चित्रण किया है। लोक के मुनि नहीं है। यदि आप लोक के मुनि मानेंगे तो वह वास्तविक शोक हो जाएगा और वास्तविक शोक कभी भी रस में परिणत नहीं हो सकता। तो ये विभाव इत्यादि के रूप में चित्रित हैं। और जो दृश्य है वो दृश्य भी वाल्मीकि रामायण का ही दृश्य है, जहाँ पर तम शोणित परितांगम चेष्टमानम महीतले। ये दृश्य भी जो क्रौंच और क्रौंची के वध का है, वो भी वाल्मीकि रामायण कविता में उपस्थित होने वाला दृश्य है। तो उसको देखकर तन्मयी भाव को प्राप्त होना, तन्मयी भाव को प्राप्त होकर अत्यंत अत्यधिक जब चित्तवृत्ति अत्यधिक परिपुष्ट हो जाती है तो वही वाग विलाप के रूप में प्रकाशित हो जाती है। तो यह अवस्था यहाँ पर प्रस्तुत की गई है। इसके बाद आचार्य ने थोड़ा और यहाँ पर विचार किया है आपके भट्टनायक की दृष्टि से उसको पूर्व पक्ष में रखकर और अंत में आचार्य ने भाव, भावध्वनि के ग्रहण का कैसे यहाँ पर आ, क्यों उसकी आवश्यकता इस पर भी विचार किया है। और अंत में रसध्वनि का ही पर्यवसान है इसको प्रस्तुत करते हुए फिर छठी कारिका में आचार्य स्वसंवित सिद्धमप्येतदिति दर्शयति। अर्थात स्वसंवित से भी प्रतीयमानार्थ की प्रधानता सिद्ध होती है, इसको प्रदर्शित कर रहे हैं। तभी तो इतिहास मुखेन प्रतीयमानार्थ से प्राधान्यम इदानीं तावत् स्वसंवित सिद्धमपि प्रतीयमान से प्राधान्यम ये सरस्वती स्वाद तदर्थ वस्तु इसको करते हैं। तो इसको हम लोग अब कल देखते हैं। आज का पाठ यहीं तक रखते हैं।